तो दिन पहले किसी के यहा लगन लिखा जा रहा हूँ तो वहा गई मैंने देखा कि लगन लिखा जा रहा है लगन को संदेश भी कहते हैं, संदेज भेजते हैं, तो मैंने महाँ पे बैठी हुई दो-चार ओरतों से पूछा कि इसका मतलब क्या होता है, लेकिन किसी के समझ में निया है, नकारात्मक मेरे को जवाब मिला, तो मुझे लगा कि इसकी जानकारी इनको नहीं है, ये इस फंक्शन में आये हैं तो जब हम कहीं जाते हैं, तो उसकी जानकारी भी हुने चाहिए कि किस से संबन्दित कौन सा फंक्शन है, तो मुझे लगा कि हमें इसका परिचे देना चाहिए, इसके बारे में बताना चाहिए, कि ये क्या होता है, तो मैं आप लोगों को सभी को बताना चाहते हूं कि शादी के पहले लगन लिखा जाता है मतलब लड़की वाले लड़के वाले को संदेश लिख कर भेजते हैं और उसमें अपने परिवार का सारा ब्योरा देते हैं और लड़की के बारे में बताते हैं और उनको इस प्रकार निमंतृत करते हैं निमंतृतन भेजने में वो अमंतृत करते हैं कि आप सबको पधार ना रहे हैं और आप बरात लेके आईए और बड़े दूनदाम से आईए दोल धमा के बजाते हुए आईए और अपने परिवार को भी साथ लेके आईए क्यों कि हमें आपका लड़का पसंद है और आपको भी हम्यारी लड़ी की पसंद है तो हम आपको निमंतरन भेज रहे हैं तो आप जरूर पधारी है तो इसका आउर्थ होता है कि निमंतरन भेजना और पोरानिक कथा क्या होता था कि राजपूतों के जमाने में राजा लोगों के जमाने में कि किसी भी लड़की की शादी होती या उसका संबंद मतलब सोच संबंद के बारे में विचार किया जाता था तो तो जैसे ही पता चलता तो सब राजा लोग जो है उस लड़की को ब्याने के लिए उस राज कुमारी को ब्याने के लिए सब इखटे हो जाते थे और उन में आपस में युद्ध होता था युद्ध होने के बाद उस में से जो जीतता राजा वही उस लड़की से लड़की को ले जाता था तो सारा माहूल खराब हो जाता और लड़की वाले के महाँ पर सारे बहुत परेशानियां हो जाती थी और कई मतलब लोगों की हत्याएं हो जाती थी मर जाते थे और बहुत अजीव सा माहूल हो जाता था इससे परिशान होकर लड़कों मतलब इसका ये उन्होंने हल निकाला कि जिसके पास संदेज जाएगा जिस लड़के के पास जिस घर में इसका शादी का संदेज जाएगा वो ही वर जो है लड़की के लिए ब्याहने के लिए आएगा तो ये लगन इसलिए लिखा जाता है जब दुला मा पर आता है तोरण मारने के लिए अपनी बरात लेके आता है गाजे बाजे के साथ आता है परिवार के साथ आता है तो वो कमर में पट्टा बांदा हुआ होता है और उसमें एक प्रकार का लिफाफा होता है और वो उसमें निमंतरन पत्र होता है, जब वो निमंतरन पत्र जो है उस समय वो उनको घरवालों को लड़की के घरवालों को सौंपता है, तो वो उनको ये विस्वास हो जाता है कि यही लड़का जो है वर बनके आने लाइक था, क्योंकि हमने इसी को निमंतरन भेजा है, इ यही सही है तो इस प्रकार जो है यह निमंतरन भेजने की कारिवाज बन गया और इससे माहोल भी ठीक रहने लगा और समझ में आने लगा सबको कि जब हम जिसको निमंतरन भेज रहे हैं वही शादी के लाहिक है हर कोई जो है वो लड़की को ब्या के नहीं ले जा सकता लगन लिखना लगन मतलब संदेश लिखकर भेजना यह जो है यह दिवाज बना वो शादी के तीन दिन पहले पांस दिन पहले या साथ दिन पहले लिखा जाता है और वो संदेश जो है दूले के साथ या परिवार के साथ भेजा जाता है और इस प्रकार जो है यह लड़क खरदा अपनी मतलब लड़की से विभा करके और खुशियां मनाते हैं और माहोल भी सही रहता है तो मैं आश्या करते हूँ कि आप सभी को इसके बारे में जानकारी मिल गई बगी और यदि आप जानते हैं तो भी ठीक है नहीं जानते sudah तो आपको जानकारी मिल गई होगी तो मेरी सुब कामना है आप सबी को नमस्कार